दोस्तों, इंटरनेशनल रिलेशंस का एक थ्योरी है न्यूक्लियर पीस, जो कहता है कि प्रेजेंस ऑफ nuclear weapons कुछ एस्पेक्ट्स में वर्क सिचुएशंस को कम करता है, सिंस बोथ पार्टीज सिचुएशंस को अवॉइड करेगी जिससे एक न्यूक्लियर वॉर स्टार्ट ना हो जाए। लेकिन अगर ये nuclear weapons क्रिएट ही ना हुए होते तो आज ये वर्ल्ड एंडिंग सिचुएशन के बारे में किसी को सोचना भी नहीं पड़ता। आज पूरे विश्व में इतने न्यूक्लियर वॉरहेड है कि ह्यूमैनिटी को कई बार ख़त्म किया जा सकता है। दोस्तों, आज का हमारा डिस्कशन रहेगा उस आदमी को लेके जिसने इस वर्ल्ड को दिया nuclear weapons का कॉन्सेप्ट। हम बात कर रहे हैं julius robert Oppenheimer की। दोस्तों, रॉबर्ट का जन्म हुआ था अप्रैल 22, 1904 में न्यूयॉर्क पे। उनके पिता जूलियस एक यहूदी थे और यूरोप से भाग के न्यूयॉर्क पे आए थे। उनकी माँ एला भी एक ज्यू थी जिनकी फैमिली कई जनरेशन से न्यूयॉर्क पे रह रही थी। उनके माता-पिता ने शादी की 1903 पे। रॉबर्ट उनका फर्स्ट चाइल्ड था एंड उनके भाई फ्रैंक का जन्म हुआ था 1912 में। रॉबर्ट की फैमिली न्यूयॉर्क के एक अपस्केल अपार्टमेंट में रह रही थी। जूलियस एक सक्सेसफुल टेक्सटाइल इंपोर्टिंग का बिजनेस रन कर रहा था। एला एक पेंटर थी। रॉबर्ट का बचपन ऐसे स्ट्रक्चर था, उन्हें फॉर्मल ड्रेस पहनना पड़ता था डिनर्स पे। वो जब 5 साल के हुए, उनकी फैमिली ने एक वेकेशन लिया टू जर्मनी, जहाँ पे वो अपने दादाजी से मिले और उनके दादाजी ने उन्हें एक कलेक्शन दिया मिनरल्स का। यही से रॉबर्ट को एक तरह का ऑब्सेशन हो गया पत्थरों के साथ और उन्हें कलेक्ट करने लगे। जब वो सिर्फ 11 साल के थे, उन्होंने न्यूयॉर्क मिनरोलॉजिकल क्लब को ज्वाइन कर लिया था। उनके मिनरल्स के प्रति इंटरेस्ट का पता इस बात से लगाया जा सकता था कि उन्होंने 12 साल की उम्र में मिनरल्स पे एक साइंटिफिक पेपर प्रेजेंट किया था। रॉबर्ट को पढ़ना बहुत पसंद था। एज ए रिजल्ट वो अपने क्लासमेट के साथ ज़्यादा घुल मिल नहीं पाते थे। उनका फ्रेंड सर्कल भी काफ़ी छोटा था। उन्होंने एक बार तो अपने इंग्लिश टीचर से कहा था, I am the loneliest man in the world. वो बचपन से ही सोशली ऑकवर्ड थे। He always thought he is superior than everyone else. School के बाद केमिस्ट्री पढ़ने के लिए रॉबर्ट ने हार्वर्ड में एडमिशन लिया, लेकिन उन्हें बाद में प्यार हो गया physics से। अपनी ग्रेजुएशन स्टडीज़ रॉबर्ट करने लगे पेर्सी ब्रिजमैन के अंडर। रॉबर्ट इस टाइम पे रियलाइज़ कर चुके थे कि उन्हें लाइफ में क्या करना है। ग्रेजुएशन कंप्लीट होने के बाद वो चले गए कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में रॉबर्ट ने अर्नेस्ट रदरफोर्ड के अंदर काम किया। वही रदरफोर्ड जिसने nucleus of atoms, proton, alpha beta rays का डिस्कवरी किया था। दुनिया में physics की रेपुटेड लेबोरेटरीज में से एक था Cavendish lab of Cambridge. Rutherford Robert के लेबोरेटरी के इनकम्प्लीट काम की वजह से उन्हें लेना नहीं चाहते थे। पर्सी ब्रिजमैन रॉबर्ट के जीनियस की वजह से उनके लिए रिकमेंडेशन लेटर लिखा। फिर कैम्ब्रिज के ही दूसरे साइंटिस्ट जे जे थॉम्सन, जिन्होंने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी, रॉबर्ट को अपने साथ रखने का फैसला किया। बट थॉम्सन ने एक शर्त रखी थी कि रॉबर्ट को लेबोरेटरी के सारे असाइनमेंट्स करने पड़ेंगे। बहुत ज़्यादा काम की वजह से रॉबर्ट हमेशा स्ट्रेस्ड रहते थे और चेन स्मोकर बन चुके थे।
1926 में वो फिर कैम्ब्रिज छोड़कर जर्मनी के गॉटिंजन यूनिवर्सिटी में रिसर्च करने के लिए अप्लाई किया। तब यूनिवर्सिटी का physics department Enrico Fermi, Werner Heisenberg, Wolfgang Pauli और एडवर्ड टेलर जैसे जीनियस साइंटिस्ट से भरा हुआ था। 16 रिसर्च पेपर कंप्लीट करने के बाद 23 साल की उम्र में रॉबर्ट ने अपनी रिसर्च पूरी कर ली। इसके बाद रॉबर्ट यूएसए में जाके Berkeley में सिचुएटेड यूनिवर्सिटी ऑफ California में पढ़ाना शुरू कर दिया। रॉबर्ट को क्वांटम फिजिक्स में इतना मज़ा आता था कि वो कई बार लेक्चर्स एक्सटेंड कर देते थे एंड वो अपने समझाने के तरीके को एक रिदम में नहीं कर पाते थे। बचपन से ही ज़्यादा सोशली ना घुल मिल पाना ही इसका एक वजह बना। एक बार तो सेमेस्टर्स के लास्ट वीक पे सिर्फ एक स्टूडेंट रॉबर्ट का क्लास अटेंड कर रहा होता था, वो भी अपनी अटेंडेंस क्रेडिट पूरा करने के लिए। बाद में उन्होंने पढ़ाने के तरीके की प्रॉपर ट्रेनिंग ली एंड फिर वो अपने काम पे माहिर हो चुके थे। उन्होंने Berkeley लैब को एक वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी में कन्वर्ट कर दिया था। वो अपने काम में इतना डूब चुके थे, वो कोई फ़ोन नहीं रखते थे, ना ही रेडियो एंड न्यूज़पेपर भी नहीं पढ़ते थे। जब उनका माइंड फिजिक्स में नहीं होता था तब वो हिंदू माइथोलॉजी पढ़ते थे। जी हाँ, Bhagwat geeta का उनके ऊपर एक बड़ा प्रभाव था, इतना कि ओरिजिनल गीता पढ़ने के लिए उन्होंने संस्कृत सीख डाली। 1930s के बाद रॉबर्ट का मेंटल सिचुएशन कुछ स्टेबल नहीं था। वो ट्रेन में अपने दोस्त फ्रांसिस के साथ कहीं जा रहे थे और फ्रांसिस ने जब उन्हें बताया कि वो अपने लवर के साथ शादी करने वाला है, तब रॉबर्ट अचानक से उनका गला दबाने पर आ गए थे और रॉबर्ट को तब ये रियलाइज़ हुआ कि उनके साथ ज़रूर कुछ गड़बड़ है। रॉबर्ट उसके बाद एक साइकेट्रिस्ट के पास गए और उन्हें पता चला कि उन्हें स्किज़ोफ्रेनिया की बीमारी है। लिटरेचर के एक प्रोफेसर की बेटी जीन टेटलॉक के साथ रॉबर्ट का रिलेशन था। जीन कम्युनिस्ट पार्टी का मेंबर थी एंड तब रॉबर्ट भी कम्युनिज्म से थोड़ा प्रभावित थे। जीन और रॉबर्ट का रिलेशन करीब तीन साल तक चला और उसके बाद दोनों अलग हो गए। 1940 में रॉबर्ट ने एक मेडिकल रिसर्चर कैथरीन प्यूनिंग के साथ शादी कर ली और उनके दो बच्चे भी हुए। वर्ल्ड वॉर शुरू होने के ऑलमोस्ट एक साल पहले दिसंबर 1938 में दो जर्मन साइंटिस्ट ऑट्टो हन और फ्रिट्ज स्ट्रैट्समैन ने न्यूक्लियर फिशन की खोज की। न्यूक्लियर बॉम्ब का बेसिस यही फिशन थ्योरी है, जिसमें न्यूट्रॉन से यूरेनियम के एक बड़े मास को दो पार्ट में तोड़कर बॉम्ब बनाया जाता है। इस ब्रेक में मैसिव एनर्जी रिलीज होती है जो कि बॉम्ब का काम करती है। तीन Hungarian scientist Leo Szilard, Edward Teller और योगेन विग्नर को ये डर था कि हिटलर के हाथ अगर न्यूक्लियर वेपन आ गया तो पूरी दुनिया खतरे में आ सकती है। तीनों ही साइंटिस्ट ज्यूइश थे। सिजलर्ड और विग्नर ने ये तय किया कि वो अमेरिका के तब के प्रेसिडेंट रूजवेल्ट को इसके बारे में एक लेटर के थ्रू बताएंगे।
लेकिन वो दोनों ही एक लिहाज से छोटे साइंटिस्ट थे, तो यूएसए के प्रेसिडेंट उनकी बात क्यों सुने? तो वो गए एल्बर्ट आइंस्टाइन के पास एंड आइंस्टाइन, जो कि एक ज्यू थे, हिटलर की मास किलिंग से बचने के लिए अमेरिका में इमिग्रेशन ले चुके थे। लेटर गया आइंस्टाइन के नाम से, जिसमें सिजलार्ड और बाकी साइंटिस्ट्स के सिग्नेचर थे। उस लेटर को पढ़ने के बाद रूजवेल्ट ने एक टीम बनाने को कहा जो इस पर काम करेंगे। इसी से जन्म हुआ प्रोजेक्ट मैनहट्टन का। रूजवेल्ट के ऑर्डर के बाद पूरी टीम के लीडर उस वक्त के लेफ्टिनेंट जनरल लेस्ली ग्रूव्स हुए। ग्रूव्स ने न्यूक्लियर बॉम्ब के टीम का हेड रॉबर्ट Oppenheimer को बनाया। ग्रूव्स ये जानते थे कि इस प्रोजेक्ट को अंजाम तक सिर्फ रॉबर्ट Oppenheimer ही ले जा सकते हैं। न्यूयॉर्क के मैनहट्टन में इस प्रोजेक्ट का हेडक्वार्टर बनाया गया। कुछ लेजेंड्स के मुताबिक इस प्रोजेक्ट का नाम ग्रूव्स ने शहर के नाम पर इसलिए रखा ताकि ये नॉर्मल कंस्ट्रक्शन वर्क लगे। Szilard, Enrico Fermi, Einstein, Edward Teller, Richard Feynman जैसे साइंटिस्ट को लेकर पूरे पंद्रह साइंटिस्ट की टीम बनाई, जिसकी लीडरशिप Oppenheimer को दी गई। एडवर्ड टेलर को ही फादर ऑफ हाइड्रोजन बॉम्ब कहा जाता है। बॉम्ब के पूरे प्रोसेस के लिए एक अनपॉपुलेटेड एरिया चाहिए था। अपने बचपन के दिनों में Oppenheimer अपनी फैमिली के साथ New Mexico के पठारी रीजन्स में छुट्टियों में जाया करते थे। रॉबर्ट ने प्रोजेक्ट के शुरुआत में ही डिसाइड कर लिया था कि बॉम्ब का टेस्ट New Mexico के लॉस एलामोस में होगा। नाम दिया Trinity यानी गॉड। लॉस एलामोस में इसके लिए एक प्रॉपर फैसिलिटी बनाई गई जहां साइंटिस्ट और मिलिट्री के लोग साथ रहते थे। बॉम्ब के डेटोनेशन के लिए 16 जुलाई 1945 की तारीख तय की गई। इस प्रोजेक्ट की सहमति देने वाले US president Roosevelt brain haemorrhage की वजह से ट्वेल्थ अप्रैल को चल बसे। वाइस प्रेसिडेंट हेनरी ट्रूमन ने ऑफिस संभालने के बाद इस प्रोजेक्ट को ग्रीन सिग्नल दिया। सुबह के ठीक साढ़े पाँच बजे दुनिया का पहला atom bomb डेटोनेट किया गया। पूरा नज़ारा कुछ ऐसा था, एक मशरूम के जैसे लाइट का एक बहुत ही बड़ा सोर्स हो। डेटोनेशन इतना तगड़ा था कि रॉबर्ट के मुंह से अपने आप ही Bhagwat geeta का इलेवेंथ चैप्टर का ट्वेल्थ श्लोक संस्कृत में निकला था। दिवि सूर्य सहस्रस्य भवेयुगपाद्या यदि भा सदृशी सस्याद भाषा तस्य महात्मनः। दोस्तों, अगर कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर देना। इसका मतलब था यानी जैसे आकाश में हजारों सूर्यों के एक साथ चमकने से जो भी प्रकाश पैदा हो वो भी विश्वरूप परमात्मा के प्रकाश के जैसा शायद ही हो। इसके बाद उन्होंने कहा था कि अब मैं मृत्यु बन चुका हूँ जो पूरी दुनिया को तबाह कर सकता है। उन्होंने ये बात बहुत बार दोहराई थी। रॉबर्ट के ऊपर Bhagwat geeta का प्रभाव हम इस बात से लगा सकते हैं। डेटोनेशन के बाद कई दिनों तक रॉबर्ट चुप थे क्योंकि उन्हें लगता था कि उन्होंने ना जाने किस चीज़ को बना दिया है। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि सिक्स अगस्त 1945 को जापान के Hiroshima में पहला atom bomb लिटिल बॉय गिराया गया था और नाइन्थ अगस्त को Nagasaki में फैटमैन गिराया गया था।
World war to खत्म होने के बाद यूएसए ने एटॉमिक कमीशन का बोर्ड बनाया और Oppenheimer को इस बोर्ड का मेंबर बनाया गया। 1949 में यूएसएसआर ने भी अपना pehla nuclear bomb test कर लिया था। यूएसए और सोवियत के बीच एक कोल्ड वॉर छिड़ चुकी थी। दोनों ही देश आर्म्स रेस में लग चुके थे। Oppenheimer ने हाइड्रोजन बॉम्ब की विरोधिता की थी। उनका कहना था कि कोई भी देश इसे बनाए, ये मैनकाइंड के लिए एक खतरा ही रहेगा। यूएस प्रेसिडेंट हैरी ट्रूमैन को ये बात पसंद नहीं आई और Oppenheimer को कमीशन के बोर्ड से हटाने को कहा गया। पास्ट में एक कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी से इन्फ्लुएंस्ड होने की वजह से कोल्ड वॉर के टाइम पे रॉबर्ट को कई बार एफबीआई के इन्वेस्टिगेशन के सामने भी खड़ा होना पड़ा। Manhattan Project की वो इंटरेस्टिंग सी बात कि 15 मेंबर्स में से 12 ही यहूदी थे। 1963 में यूएसए की गवर्नमेंट ने रॉबर्ट को एनरिको फर्मी अवार्ड दिया फॉर एक्सीलेंस न्यूक्लियर रिसर्च, लेकिन फिर भी वो फुल्ली रिकवर नहीं कर पाए थे 1950s की ह्यूमिलिएशन से। चार साल बाद फरवरी 18 ऑफ 1967 में 62 इयर्स की उम्र में उनकी मौत हो गई थ्रोट कैंसर की वजह से। तो दोस्तों ये थी कहानी Robert Oppenheimer की। I am a big fan of Christopher Nolan और उनकी फिल्म Oppenheimer आ रही है जुलाई 21, 2023 को। So I am really excited and इसलिए मुझे Oppenheimer की पूरी स्टोरी जाननी थी। And I hope you enjoyed this video and if you enjoyed consider subscribing. Thanks for watching. जय हिंद।